Hello friend, welcome to my channel. तो दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक portfolio को लेके आया हूँ जो मेरे फ्रेंड का है। तो उसने बोला मुझसे कि इसको रिव्यू करके मुझे बता दे, तो मैंने सोचा आप सबके सामने इस portfolio का रिव्यू करता हूँ। तो portfolio में इन्वेस्टमेंट अमाउंट की बात करें तो sixty three thousand eight hundred eight rupees का इन्वेस्टमेंट हुआ है। अगर अभी हम बात करें तो portfolio का साइज में थोड़ा लॉस देखने को मिल रहा है और करंट जो अमाउंट हो चुका है sixty two thousand eight hundred forty six rupees हो चुका है। अगर हम लॉस की बात करें तो अभी हमको लॉस देखने को मिल रहा है नाइन हंड्रेड सिक्सटी वन रुपीज़ का। तो दोस्तों, ये portfolio है रिसेंटली में ही बनाया गया है और जो लॉस और प्रॉफिट हो रहा है वो भी रिसेंट में ही हो रहा है। तो हम देखते हैं portfolio की फर्स्ट कंपनी की बात करें तो फर्स्ट कंपनी एक ब्लू चिप कंपनी है जो है बजाज फाइनेंस है। जिन लोगों ने भी इसमें आज तक इन्वेस्टमेंट किया है तो इस कंपनी ने उन लोगों को एक मोटा पैसा बना के दिया है। लेकिन हाल ही के दिनों में जो इंटरेस्ट रेट बढ़ाए गए हैं फेड के द्वारा और आरबीआई के द्वारा, इस वजह से इस कंपनी में प्रेशर देखने को मिल रहा है और छोटा सा यहाँ पे इस कंपनी में इन्वेस्टर को लॉस देखने को मिल रहा है। अगर हम दूसरी कंपनी की बात करें वह है इन्फोसिस। ये भी एक ब्लू चिप कंपनी है, आईटी सेक्टर से बिलोंग करती है और एक मार्केट कैप की बात करें तो ये भी एक लार्ज कैप कंपनी है। तो इन्वेस्टर ने इसके फाइव शेयर बाय किए हैं और इस कंपनी पे भी एक छोटा सा लॉस देखने को मिल रहा है। अगर हम थर्ड कंपनी की बात करें तो थर्ड कंपनी का नाम है एवेन्यू सुपर स्मार्ट। तो इस कंपनी को हम डी मार्ट के नाम से भी जानते हैं। इन्वेस्टर ने इसके दो शेयर खरीदे हैं और इस कंपनी पे भी छोटा सा लॉस देखने को मिल रहा है। ब्लू चिप कंपनी हम उन कंपनियों को बोलेंगे जिन कंपनियों पे पास्ट में बहुत अच्छा रिटर्न बन चुका है, जिन लोगों ने भी इस पे पैसा लगाया है उन लोगों को काफ़ी मोटा रिटर्न कंपनियों ने दे दिया है। अगर हम चौथी कंपनी की बात करें, चौथी कंपनी है कैंपस एक्टिव। ये एक फुटवेयर सेक्टर की कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है। तो इन्वेस्टर ने इसके सत्रह शेयर बाई कर रखे हैं और इस कंपनी में भी इसको लॉस देखने को मिल रहा है। अगर हम नेक्स्ट कंपनी की बात करें, एक मिड कैप टाइप की कंपनी है, वह है दीपक नाइट्रेट। तो इसके भी इन्वेस्टर ने थ्री शेयर बाई कर रखे हैं और इस कंपनी पे भी इसको लॉस देखने को मिल रहा है। ये एक केमिकल कंपनी है, मिड कैप कंपनी हम इसे बोल सकते हैं। इससे पहले भी पास्ट में इसने अच्छे रिटर्न बना के दिए थे, लेकिन अभी हाल के दिनों में केमिकल सेक्टर में काफ़ी प्रेशर देखने को मिल रहा है, जिस वजह से इसको इस कंपनी में प्रेशर की वजह से लॉस देखने को मिल रहा है। अगर हम के आई इंडस्ट्री, ये भी एक स्मॉल कैप कंपनी है और इस पर थोड़ा प्रॉफिट देखने को मिल रहा है इन्वेस्टर को। इन फ्यूचर इन कंपनियों पे अच्छा रिटर्न मिल सकता है। अगर हम नेक्स्ट कंपनी की बात कर रहे हैं ज्वेलरी सेक्टर से, तो वह है कल्याण ज्वेलर्स। तो कल्याण ज्वेलर्स पे इन्वेस्टर को अभी थोड़ा रिटर्न देखने को मिल रहा है। तो नेक्स्ट कंपनी की हम बात करें तो नेक्स्ट कंपनी है इनके पास फाइन ऑर्गेनिक। ये एक ओरियो केमिकल बेस्ड कंपनी है। इसको भी हम स्मॉल कैप कंपनी के स्मॉल कैप कंपनी में रख सकते हैं और इन्वेस्टर ने सिर्फ इसका एक शेयर बाय कर रखा है। अभी हाल ही में पास्ट में इसने अपने इन्वेस्टर को अच्छा रिटर्न बना के दिया था, लेकिन अभी केमिकल सेक्टर में प्रेशर की वजह से इसका स्टॉक में भी प्रेशर देखने को मिल रहा है। अब नेक्स्ट कंपनी की बात करते हैं तो अदानी विलमेयर है। इस कंपनी में भी इन्वेस्टर को अभी लॉस देखने को मिल रहा है। अब नेक्स्ट कंपनी की बात करें, ये भी क्या है, एक केमिकल सेक्टर की कंपनी है, पीआई इंडस्ट्री। ये भी स्मॉल कैप कंपनी है, इसके भी इन्वेस्टर ने एक शेयर बाय करके रखा है और इस कंपनी में भी स्मॉल सा लॉस देखने को मिल रहा है। अगर हम नेक्स्ट कंपनी की बात करें वो है इजी माई ट्रिप। तो इजी माई ट्रिप कंपनी आप जानते होंगे, अगर आप एयर इंडिया की कोई भी फ़्लाइट अगर आप बुक करते हो इजी माई ट्रिप से तो इसका रिवेन्यू इसी से जनरेट होगा। अगर आपने फ़्लाइट की टिकट बुक कर रखी है इजी माई ट्रिप से तो इसको क्या मिलेगा, रिवेन्यू मिलेगा। तो आपने इन्वेस्टर की सारी कंपनियां देख ली, कौन कौन सी ब्लू चिप कंपनियां एक बार मैं फिर से आपको बता देता हूँ। तो सबसे पहले जो ब्लू चिप कंपनी है Bajaj finance, Infosys, Avenue super smart, Deepak nitrite को भी हम ब्लू चिप कंपनी में कंसिडर कर सकते हैं और पीआई इंडस्ट्री को भी हम ब्लू चिप में भी कंसिडर कर सकते हैं। तो ब्लू चिप कंपनी वह कंपनियां होती हैं जिसने पास्ट में अपने इन्वेस्टर को अच्छा मोटा पैसा बना के दिया होता है। तो अगर आपने रिसेंटली में ही stock market में इन्वेस्टमेंट किया है तो आपको यहाँ पे लॉस एंड प्रॉफिट देखने को मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन अगर आपने ब्लू चिप कंपनियाँ, अच्छी कंपनियाँ अपने portfolio में रखी हैं तो लार्ज टाइम में आपको पे प्रॉफिट देखने को ही मिलेगा, क्योंकि इंडिया, आपने जो कंपनी में पैसा लगा रखा है वो इंडिया की तरक्की पे पैसा लगा रखा है। आप जानते हो इंडिया विकसित हो रहा है, तो लार्ज टाइम फ्रेम में अगर आपने निफ्टी का चार्ट देखा हो, ऐसे ऐसे जिग जैग करते करते ऊपर कोई जाएगा। अगर आपने अपने portfolio में अच्छी कंपनियां रख रखी है तो आपको आने वाले फ्यूचर में प्रॉफिट देखने को ही मिलेगा। तो अगर आपको भी अपने portfolio पर रिसेंटली में ही लॉस देखने को मिल रहा है तो घबराइए मत और आपको इन फ्यूचर में अच्छा प्रॉफिट देखने को मिलेगा। Thank you for watching this video. अगर।